रामपुर नाम का एक गाँव हुआ करता था। उस गाँव में गजोधर के दो बेटे धीरज और सुरेश बहुत नाकारा थे। दोनों कोई काम नहीं करते थे। कुछ दिनों तक काम करते थे, फिर घर में बैठे रहते थे।
धीरज, सुरेश, तुम्हारी माँ के गुजर जाने के बाद मैं ही तुम दोनों को पाला पोसा। जितना हो सकता था उतना मैंने किया। मेहनत मजदूरी करके तुम दोनों को पढ़ा लिखा कर इतना बड़ा कर दिया, इसीलिए हम मकान नहीं बना पाए।
पापा, टेंशन मत लो, अभी हमारी उम्र ही क्या है? खेलने कूदने की उम्र है हमारी, जो भगवान चाहेगा वैसा ही होगा। पापा, आपने वो कहावत नहीं सुनी? बिना ऊपर वाले की मर्ज़ी के एक पत्ता तक नहीं हिल सकता।
लेकिन हमारा फ़र्ज़ क्या बनता है? वो पत्ता हिलाने में हम भगवान की थोड़ी बहुत मदद तो कर ही सकते हैं ना?
गजोधर की बात सुनकर उनके दोनों बेटों को थोड़ा झटका लगा, क्योंकि ये बिल्कुल नई बात बोल दी थी उन्होंने। लेकिन दोनों लड़कों ने अपने पिता की बात को इग्नोर कर दिया और घर से बाहर चले गए।
चल भाई धीरज, पिताजी ने तो आज हल्की कर दी, थोड़ा मूड फ्रेश करके आते हैं। सही कहा भाई तूने। अरे काम तो हम लोग कभी ना कभी करेंगे ही, हम लोग भूखे तो मरे नहीं जा रहे हैं। जब देखो तब लोगों के सामने हमें ताना दिया करते हैं। चल चलकर अड्डी मारते हैं।
दोनों भाई मिलकर ठेके पर शराब पीने लगे। पीने के बाद रात में नशे की हालत में दोनों किसी दुकानदार से पाँच रुपए के पीछे मारपीट करने लगे। तभी वहाँ पर पुलिस आ गई और उन्हें अरेस्ट करके ले गई। अगले दिन जब ये बात गजोधर को पता चली, तब वो अपने दोनों बेटों को छुड़ाकर अपने घर ले आए।
देखो बेटो, ये आखिरी बार था। जो भी थोड़ा बहुत पैसे मेरे पास थे, वो पैसे वकील को देकर मैंने तुम दोनों को छुड़ा लिया है। इसके बाद अगर तुम लोग ऐसी हरकत करोगे तो मैं तुम्हें जेल से नहीं छुड़ा पाऊँगा। फिर वहीं सड़ते रहना हाँ।
उस दिन दोनों बेटे कुछ नहीं बोले। अगले दिन गजोधर अपने खेतों में अकेले बैठा कुछ सोच रहा था। तभी उसके पास गाँव के एक पंडित मिश्रा जी आकर बैठ गए।
अरे गजोधर जी, क्या बात है? इस तरह अकेले मुँह लटकाकर खेतों में क्यों बैठे हो? अभी तो कोई फ़सल भी नहीं है जिसकी तुम रखवाली कर रहे हो।
अरे क्या बताऊँ मिश्रा जी, आप मेरे दोनों आवारों बेटों को तो जानते ही हैं। उनकी माँ के गुजर जाने के बाद कितनी मुश्किल से उन्हें पाल पोस कर पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया, और ये लोग हैं कि अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं। मैं तो कभी ना कभी दुनिया छोड़कर चला ही जाऊँगा, फिर ना जाने इन दोनों का क्या होगा।
मैं आपके दोनों बेटों को जानता हूँ, उन दोनों को समझाने का कोई फ़ायदा नहीं। मेरे पास एक उपाय है जिससे उन्हें कुछ समझाना भी नहीं पड़ेगा और वो खुद ब खुद सुधर जाएँगे।
ऐसा कौन सा तरीका है मिश्रा जी?
अपने दोनों बेटों की शादी कर दीजिए, फिर देखना कमाल। एक बार बीवियों की ज़िम्मेदारी आ जाएँगी ना, फिर ये क्या, इनका बाप भी सुधर जाएगा। हाँ।
मिश्रा जी, उनका बाप तो पहले से ही सुधरा हुआ है।
अरे ये तो एक कहावत है, वो बोल रहा हूँ मैं। अगर आप बोलो तो मैं आपके दोनों बेटों का रिश्ता करवा सकता हूँ।
मिश्रा जी, वो दोनों आपके ही बेटे हैं, आपको जैसा ठीक लगे कीजिए, क्योंकि मैं तो सब कुछ करके देख चुका हूँ।
मिश्रा जी ने खुद जाकर सुरेश और धीरज से उनकी शादी की बात की। अपनी शादी की बात सुनते ही धीरज और सुरेश खुशी से झूम उठे।
अरे पंडित जी, अभी तक आप कहाँ थे? हम दोनों को शादी की चुल बहुत पहले ही मची हुई है, पर पिताजी से तो मैं कुछ कह नहीं सकता था। हाँ पंडित जी, अगर पिताजी से अपनी शादी की बात करते तो वो हमें कुछ ना कुछ काम करने का ज्ञान देने लगते।
कोई बात नहीं, ये रही लड़कियों की फ़ोटो, तुम लोग देख लो, अगर पसंद हो तो बात आगे बढ़ाते हैं।
पंडित जी, हमें लड़की बड़की नहीं देखनी, बस लड़की ज़िंदा होनी चाहिए, इतना काफ़ी है हमारे लिए।
तो इस तरह पंडित जी ने धीरज और सुरेश की शादी करवा दी। लेकिन उनका घर छोटा सा था। धीरज, आज हमारी सुहाग रात है, कमरा हमारे पास सिर्फ़ एक है, कैसे होगा सब कुछ? हम्म देवरानी जी को तो बड़ी आग लगी हुई है सुहागरात मनाने की, ये सब सोचना हमारा काम नहीं है। वो चारों लोग अपनी सुहागरात के बारे में बातें कर ही रहे थे कि तभी गजोधर ने इशारे से धीरज और सुरेश को घर के बाहर बुलाया।
बस इसी वजह से मैं तुम दोनों को काम करने को कहता था। तुम्हारी शादी के बाद मेरी जेब में कुछ नहीं बचा जो मैं मकान बना सकूँ।
अरे पिताजी तो क्या हम पाँचों लोग एक ही कमरे में सोएँगे? आपके सामने तो आपकी बहुएँ शर्माएँगी ना।
तुम लोग मेरी फ़िक्र तो करो ही मत। अगर मेरी फ़िक्र तुम लोगों को जरा सी भी होती तो अब तक तुम लोग सुधर चुके होते। मैं जाकर छत पर सो जाऊँगा। तुम चारों लोग अपना अपना देखो।
इधर सुरेश और धीरज परेशान थे कि अब क्या किया जाए।
धीरज भाई, ऐसा करते हैं, तू अपना बिस्तर उस तरफ़ लगा, मैं अपना बिस्तर इस तरफ़ लगा लेता हूँ और बीच में पर्दा डाल देते हैं। लेकिन हमारे पास तो पर्दा भी नहीं है। अरे अपनी अपनी बीवियों से बात करते हैं, इनके पास तो ढेर सारी साड़ियाँ होंगी ना, उन्हीं साड़ियों से बीच में पर्दा डाल देते हैं।
दोनों भाइयों ने मिलकर अपनी बीवियों से साड़ी ली और साड़ी से ही कमरे के दो भाग डिवाइड कर दिए, बीच में पर्दा डालकर। उसके बाद उन दोनों देवरानियों और जेठानियों की सुहागरात एक ही कमरे में मनाई गई। कुछ दिनों तक तो ऐसा ही चलता रहा, लेकिन तभी एक रात जोरदार बारिश होने लगी। अरे, खर्राटे मारना बंद कीजिए, देखिए बाहर कितनी तेज बारिश हो रही है। बाबूजी छत पर सो रहे होंगे, भीग गए होंगे वो। ये सुनकर धीरज और सुरेश दोनों की आँखें खुल गई। दोनों भाई भागकर छत पर गए तो गजोधर लेटा हुआ था। झमाझम बारिश हो रही थी।
पिताजी उठिए, इतनी तेज बारिश में आप सो रहे हैं। पिताजी उठिए, इतनी तेज बारिश में आप इतनी गहरी नींद में सो गए।
सुरेश और धीरज अपने पिता को ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगे, लेकिन उनकी नींद नहीं खुली क्योंकि गजोधर अब ये दुनिया छोड़कर जा चुका था। दोनों भाई ज़ोर ज़ोर से रोने लगे।
पिताजी, आप हमें ऐसे छोड़कर नहीं जा सकते। आँखें खोलो पिताजी।
पिताजी, आज से हम वो सब कुछ करेंगे जो आप कहते थे। प्लीज़ एक बार आँखें खोल दो।
लेकिन गजोधर ने अपनी आँखें नहीं खोली क्योंकि वो इस दुनिया से जा चुका था। अगले दिन उनका अंतिम संस्कार किया गया। दोनों बेटों ने अपने पिता को अग्नि दी।
मोहिनी, पिताजी सही कहते थे।
बेचारे अकेले ही उन्होंने हम दोनों बेटों को जवान किया और हम इतने हट्टे कट्टे होने के बावजूद उनके ही टुकड़ों पर पलते रहे। अगर हमने वक्त पर मेहनत करके मकान बना लिया होता।
तो आज पिताजी ज़िंदा होते।
तुम दोनों को अब जाकर एहसास हुआ? इसीलिए जब भी कोई बूढ़ा बुज़ुर्ग या हमारे माँ बाप कोई बात समझाते हैं तो उसे मानना चाहिए, क्योंकि वो लोग बहुत दूर की सोचते हैं हाँ।
पिताजी, आप जहाँ पर भी हैं, हमें बच्चा समझकर माफ़ कर दीजिए। मिश्रा जी, हमें अभी से काम करना है, कुछ काम दिलाइए।
मैं पिताजी की अग्नि की कसम खाकर कहता हूँ कि आपकी तेरहवीं से पहले हम दोनों भाई अपना मकान बनाना शुरू कर देंगे।
दोनों भाई पढ़े लिखे तो थे ही, इसीलिए उन्होंने बहुत सारी कंपनियों में अपना रिज्यूमे लगा दिया। लेकिन इतनी जल्दी तो काम मिलता नहीं, इसीलिए उसी दिन से वो लोग मजदूरी करने लगे।
तुम दोनों गजोधर के बेटे हो ना?
हाँ लेकिन आपको कैसे पता?
तुम्हारे पिताजी भी मेरे अंडर ही काम करते थे। वो बहुत ही मेहनती थे। अक्सर मैंने उनको अकेले में रोते हुए देखा, लेकिन मुझे देखते ही वो अपने आंसुओं को पोंछ कर काम में लग जाते थे। कहाँ है वो आजकल? बहुत दिनों से दिखाई नहीं दिए।
मालिक की बातें सुनकर धीरज और सुरेश की आँखों में भी आँसू आ गए।
पिताजी अब इस दुनिया में नहीं रहे।
अच्छा तो अब पिताजी के गुजर जाने के बाद तुम लोग काम कर रहे हो। इतने हट्टे कट्टे होकर तुम लोग अपने पिताजी की मदद करते तो उन्हें रोना नहीं पड़ता। वो तुम दोनों की वजह से ही परेशान रहते थे। मुझे ऐसा लगता है।
आपने बिल्कुल सही कहा मालिक, हम लोगों ने कभी अपने पिता की बात नहीं मानी।
आजकल के बच्चे भी ना, पिता के मरने के बाद ही उनकी वैल्यू पता चलती है। चलो चलो काम करो।
वो दोनों काम करते रहे। कुछ दिनों बाद मिश्रा जी ने उन दोनों को अपने पास बुलाया।
कमलेश, सुरेश, मैंने तुम लोगों के लिए कंपनी में बात कर ली है। मैं अपनी गारंटी पर तुम्हें वहाँ लगवा रहा हूँ नौकरी हाँ। मन लगाकर काम करना, पहले की तरह मत करना कि दस पंद्रह दिन काम किया और फिर छोड़ दिया।
मिश्रा जी, अब आप हम लोगों को बार बार शर्मिंदा मत कीजिए। पिताजी के जाने के बाद हमें अपनी गलती का एहसास हो चुका है।
मिश्रा जी के आशीर्वाद से एक हफ़्ते के अंदर ही उन्हें नौकरी भी मिल गई। एक हफ़्ते में जो उन्होंने कमाया था, उससे थोड़ा बहुत सामान इकट्ठा करके उन्होंने अपने मकान की नींव रख दी, जिससे उसकी कसम भी पूरी हो गई। आप दोनों रो मत, ससुर जी जहाँ भी होंगे खुश होंगे।
मन बहलाने के लिए ये बातें अच्छी लगती है जानवी। क्या पता पिताजी कहाँ होंगे, हमें देख भी रहे होंगे या नहीं। काश पिताजी के ज़िंदा रहते हम लोगों ने इतनी मेहनत कर ली होती तो आज ये दिन देखना नहीं पड़ता।
तो इस तरह से धीरे धीरे पैसे कमाकर छह महीने के अंदर उन लोगों ने अपना मकान बना लिया और अपने मकान का नाम रखा गजोधर निवास। वक्त रहते वक्त को बदल डालिए, वरना पछताने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं बचेगा आपके पास। बुढ़ऊ, तुम यहाँ पर बैठे बैठे काहे खांस रहे हो? शर्म नहीं आती, यहाँ सब बहू बेटियाँ हैं। चुपचाप जाकर कमरे में बैठो या किसी कोने में बुढ़ों के साथ बैठो जाकर। आज गजोधर के छोटे बेटे कार्तिक की शादी की तैयारियाँ चल रही हैं। गजोधर कुछ बोल नहीं पाता और चुपचाप घर के बाहर निकल जाता है।
ये बुढ़ा हमेशा मेहमानों के सामने हमारी बेइज्जती कराया करता है। मैंने इतना बोल दिया कि कमरे में बैठो जाकर तो इतने में घर से बाहर चला गया ये बुढ़ा। हम्म। इतने में वहाँ पर बड़ा बेटा विनोद और छोटा बेटा कार्तिक आ जाते हैं।
अरे माँ, आप पिताजी को बार बार इस तरह क्यों डांटती रहती हैं? उन्हें कैसा लगता होगा? वो इस घर के मुखिया हैं। सबके सामने इस तरह उन्हें डांटोगी तो उन्हें खुद पर शर्म आने लगेगी।
अच्छा तो तुम लोग भी अपने बाप की साइड लेने लगे हो आजकल। ठीक है, मैं ही एक कोने में जाकर बैठ जाती हूँ, फिर देखती हूँ सारा काम कैसे होता है। विनोद और कार्तिक की माँ माया विनोद के इतना बोलते ही गुस्सा हो जाती है और खुद को कमरे में बंद कर लेती है। सब लोग दरवाज़ा पीटते रहते हैं, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोलती और ना ही कुछ बोलती है। आपको माँ जी से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। अब ऐसा कीजिए, दरवाज़ा तोड़ दीजिए, वरना कहीं माँ जी कुछ गलत न कर बैठे।
नीलम, तुम सही कह रही हो। कार्तिक जरा पीछे हटना, मैं दरवाज़ा तोड़ता हूँ।
विनोद पाँच कदम पीछे जाता है और भागकर दरवाज़ा तोड़ने ही वाला होता है, लेकिन जैसे ही वो दरवाजे को छूता है, वैसे ही उसकी माँ अंदर से दरवाज़ा खोल देती है और विनोद दरवाजे के अंदर जाकर दीवार से भिड़ जाता है और उसे चोट लग जाती है। तुम सब लोग अपने बाप पर ही गए हो। थोड़ी देर बाथरूम में जाकर हल्का क्या होने लगी, तुमने तो दरवाज़ा ही तोड़ दिया। कल शादी है, शादी से पहले इतना बड़ा अपशगुन कर दिया तुम लोगों ने। अब कोई ना कोई गड़बड़ तो शादी के बाद ज़रूर होगी। माँ जी, आप ऐसा क्यों बोल रही हैं? ऐसा कुछ नहीं होगा। तू तो चुप ही कर बहू, ये मेरा घर है और यहाँ सिर्फ़ मेरी चलेगी। मुझे आज के जमाने की सास मत समझ लेना जिसे तू दबा ले जाएगी। ठीक है माँ जी, अब हम लोग कुछ नहीं बोलेंगे। जैसा आप कहेंगी वैसा ही होगा। अब चलिए, शादी की तैयारी करते हैं। कल बारात निकलनी है कार्तिक की। देवर जी को थोड़ा समझा देती हूँ। अगले दिन कार्तिक बारात लेकर प्रियंका के घर पहुँच जाता है। सब लोग डांस कर रहे होते हैं। कार्तिक अपने पिता गजोधर को भी डांस करने के लिए ले जाता है, लेकिन तभी उसकी माँ माया वहाँ पर आ जाती है और गजोधर को घसीट कर गाड़ी में बिठा देती है। चुपचाप इस गाड़ी में बैठे रहो। पैर कबर में लटक रहे हैं और जवानी अभी भी चढ़ी हुई है। ये कोई उम्र है डांस करने की? इतना कहकर माया वहाँ से चली जाती है।
मैं हर बार कोशिश करता हूँ कि मुझसे कोई गलती ना हो, पर पता नहीं कैसे मुझसे हर बार गलती हो जाती है।
शादी की सभी परंपराएँ आगे बढ़ने लगती हैं और वरमाला का समय आ जाता है। वरमाला के बाद सभी रिश्तेदार फ़ोटो खिंचवाने के लिए दूल्हा दुल्हन को आशीर्वाद देते हैं। गजोधर को भी कार्तिक स्टेज के ऊपर ले जाता है, लेकिन माया उसे धक्का देकर वहाँ से भगा देती है। नई नवेली दुल्हन यानी नीलम की देवरानी प्रियंका को ये सब देखकर अच्छा नहीं लगता है। खैर, विदाई हो जाती है और प्रियंका अपने ससुराल आ जाती है। कार्तिक, ये तुम्हारे सगे पिताजी हैं ना?
हैं? प्रियंका, ये तुम कैसे सवाल कर रही हो?
मैं जब से यहाँ पर आई हूँ, यहाँ तक कि शादी के दिन भी, मैं देख रही हूँ कि ससुर जी की बिल्कुल इज़्ज़त नहीं है इस घर में। माँ जी जब देखो तब बहुत बुरी तरीके से उन्हें लताड़ देती हैं।
ये उनका रोज का काम है। धीरे धीरे तुम्हें आदत पड़ जाएगी।
मैं ससुर जी से बात करती हूँ।
तुम कुछ ऐसा वैसा मत कहना उनसे, जैसा चल रहा है चलने दो।
आप परेशान मत हो, मैं इतनी समझदार हूँ, मैं सब संभाल लूँगी। इतना कहकर प्रियंका अपने ससुर गजोधर के कमरे में चली जाती है।
आप अपने ही घर में इतना सब कुछ क्यों बर्दाश्त करते हो? कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना इस तरह का माहौल अच्छा नहीं होता। आने वाले बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
प्रियंका, तुम इन सब चक्करों में मत पड़ो, ये तो मेरा रोज का काम है।
प्रियंका और गजोधर चुपके चुपके बातें कर रहे होते हैं। तभी दूर से माया सब कुछ सुन लेती है और उसके कमरे में आ जाती है। ये सब क्या हो रहा है? तुम्हारी जवानी गई नहीं है अभी तक। नई नवेली बहू से अकेले अकेले कमरे में चुपके चुपके क्या बातें कर रहे हो? कोई चक्कर चल रहा है क्या? बूढ़ऊ, तुमको लेकर तो मैं परेशान हो गई हूँ। अरे माँ जी, आप तो अंतर्यामी निकली। हम दोनों के बीच चक्कर चल रहा है, ये आपको कैसे पता चला? खैर, शाम तक कुछ और भी पता चलने वाला है आपको। इतना कहकर प्रियंका अपने ससुर गजोधर को लेकर वहाँ से चली जाती है। तभी प्रियंका एक बार रुकती है और पीछे पलट कर बोलती है, आपको ससुर जी से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है ना, इसलिए मैं इन्हें लेकर अपनी बुआ के घर जा रही हूँ। यहीं पास में ही रहती हैं। इनका भी मन बहल जाएगा और आपको भी थोड़ा सुकून मिल जाएगा। इस तरह से प्रियंका अपने ससुर गजोधर को लेकर वहाँ से चली जाती है। रात हो जाती है और माया अपने बेटे से कहती है, रात हो रही है कार्तिक, तेरी नई नवेली दुल्हन अभी तक गायब है, तुझे खबर है या नहीं?
अरे माँ, प्रियंका अकेले नहीं गई है। वो पिताजी के साथ अपनी बुआ के घर गई है। अभी आती होगी। पिताजी साथ है तो किस बात की टेंशन?
माया के दिल में अंदर ही अंदर न जाने क्या क्या चलने लगता है। तभी अचानक डोरबेल बजती है। माया भागकर दरवाज़ा खोलती है और जो देखती है वो देखकर उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। क्योंकि प्रियंका और उसके ससुर गजोधर दोनों के गले में वरमाला थी। दोनों शादी करके आ चुके हैं। विनोद, नीलम, कार्तिक, जल्दी आओ। ये देखो बुढ़े को क्या हो गया है। अपनी बहू से शादी करके आ गया। नीलम, विनोद और कार्तिक भी वहाँ पर आ जाते हैं और अपने पिता को प्रियंका के साथ इस हालत में देखकर दंग रह जाते हैं। अरे छोटी देवरानी, तू पागल हो गई है क्या? ये तेरी बाप की उम्र के हैं। तुझे जब किसी बूढ़े इंसान से शादी करनी थी तो देवर जी को मना कर देती शादी के लिए। मुझे गजोधर जी पहले से ही बहुत पसंद है। मैं गजोधर जी तक पहुँच सकूँ, इसीलिए तो मैंने कार्तिक से शादी की और मुझसे बकवास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे पिता एक जज हैं, मेरी माँ एक सरकारी वकील और मेरा भाई एक आईपीएस ऑफिसर है। तुम लोग मेरा कुछ नहीं कर सकते। पैसों के लालच में सासू माँ ने हमारे परिवार से रिश्ता तो कर लिया, अब भुगतो सब लोग। मैं इसी घर में रहूँगी सासू माँ। अब आप अपने बुढ़े को मेरे साथ इसी घर में हर पल देखोगी। अब जाओ चुपचाप, हम सबके लिए खाना बनाओ जाकर।
ये लोग हमारे प्यार को नहीं समझेंगे प्रियंका, जिसको हमारा रिश्ता मंजूर नहीं है, वह इसी वक्त मेरा घर छोड़कर जा सकता है।
इतना कहकर गजोधर प्रियंका का हाथ पकड़ता है और अपने कमरे में उसे लेकर चला जाता है। कार्तिक को कुछ समझ नहीं आता। शाम को कार्तिक के पास उसकी भाभी नीलम आती है। देवर जी, आप परेशान ना हो। ये बात अगर घर से बाहर गई तो हमारे परिवार की बदनामी होगी।
तो अब मैं क्या करूँ भाभी? मैं भी दूसरी शादी कर लूँ क्या?
इतने में कार्तिक का फ़ोन बजने लगता है। उसकी सास का फ़ोन है।
सासू माँ, आपकी बेटी को आपके परिवार को मैंने बहुत अच्छा समझा था, पर उसने तो मेरे पिताजी से शादी कर ली। मैं भी अब दूसरी शादी कर लूँगा।
ऐसी गलती भी मत करना कार्तिक, वरना पूरा परिवार पूरी ज़िंदगी जेल में सड़ते रहोगे। मेरी बेटी आज़ाद है, वो जो चाहती है वही करती है। इतना कहकर कार्तिक की सास फ़ोन काट देती है। कार्तिक रोने लगता है।
मेरी तो ज़िंदगी ही बर्बाद हो गई भाभी।
कार्तिक, मेरी देवरानी बहुत अच्छी है और दमदार भी।
भाभी, आप भी प्रियंका की तारीफ़ कर रही हो?
तुम बहुत भोले हो देवर जी, सुनो फिर। नीलम उसे सारी बात बता देती है। देखो कार्तिक, तुम प्रियंका को गलत मत समझो। उसके घर में सभी लोग कानून के रखवाले हैं, इसलिए ऐसे लोग जहाँ भी गलत होते हुए देखते हैं, उसे सुधारने के लिए वो लोग किसी हद तक जा सकते हैं।
मैं कुछ समझा नहीं भाभी।
मेरी देवरानी जो भी कर रही है, मुझे बताने के बाद ही कर रही है। ससुर जी के साथ मिलकर वो सिर्फ़ शादी का नाटक कर रही है। कार्तिक ये सब सुनकर हैरान हो जाता है।
हाँ, नाटक? प्रियंका पिताजी से शादी का नाटक क्यों कर रही है?
एक दो दिन में सब पता चल जाएगा। इसी तरह दो तीन दिन बीत जाते हैं और प्रियंका माया पर बहुत जुल्म करती है। उससे सारा काम करवाती है। गजोधर के पैर पकड़ने तक मजबूर कर देती है। तब जाकर गजोधर का खोया हुआ सम्मान और आत्मविश्वास लौट आता है। लेकिन इस सब के बाद माया बहुत बीमार पड़ जाती है और बिस्तर पर लेट जाती है। मैं मरने वाली हूँ। कहते हैं ऊपर वाला हर किसी को उसके कर्मों का फल इसी जन्म में दे देता है। मैंने अपने पति की कभी इज़्ज़त नहीं की, इसलिए आज मुझे अपनी सौतन देखनी पड़ी। अंतिम समय में मैं आप सभी से माफ़ी मांगती हूँ। माया अपने पति गजोधर से और बाकी सभी से माफ़ी मांगती है। तभी वहाँ पर प्रियंका के माता पिता भी आ जाते हैं। परेशान मत होइए समधन जी, हमने शादी वाले दिन ही समधी जी के प्रति आपका बिहेवियर देख लिया था, इसीलिए प्रियंका ने गजोधर जी के साथ मिलकर शादी का नाटक किया।
आदमी एक घर का पिलर होता है। आदमी एक घर को अपने कंधे पर उठा लेता है। इसीलिए कभी भी उसे इंसल्ट नहीं करना चाहिए। लेकिन समधन जी, आप तो इंसल्ट पर इंसल्ट किए जा रहे थे। इसीलिए मेरी बेटी को ये स्टेप लेना पड़ा।
हाँ माँ जी, मेरी प्यारी देवरानी ने मुझे बताकर ही सब कुछ किया। मुझे माफ़ कर दीजिए जी, मुझसे गलती हो गई। तो इस तरह से माया को अपनी गलतियों का एहसास हो गया और सब कुछ ठीक हो गया। प्रियंका उस घर में छोटी बहू बनकर ही रहने लगी और सभी खुशी खुशी रहने लगे।